तो फ्रेंड अगर आपको ऐसा लगता है कि मैं अपने मोबाइल फ़ोन में ऑटो आंसर की सेटिंग को इनेबल नहीं कर पा रहा हूँ, यानी कि मैंने हर तरीके से यहाँ पे कोशिश कर ली है, जब भी कोई भी बंदा मुझे कॉल करता है मेरे मोबाइल फ़ोन पर, यहाँ पे मेरा फ़ोन में उसका फ़ोन ऑटोमेटिक रिसीव नहीं होता है, यानी उसकी कॉल ऑटोमेटिक रिसीव नहीं होती है, मुझे अपने मोबाइल फ़ोन को बार बार उठाना पड़ता है, क्लिक करना पड़ता है, तब जाके उसका कॉल ऑटोमेटिक रिसीव होता है। तो फ्रेंड आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप कैसे बहुत आसान तरीके से बगैर परेशान हुए कैसे बहुत प्रॉपर वे में ये सेटिंग कर सकते हो। वीडियो बहुत हेल्पफुल होने वाली है, इसलिए मेरे आपसे एक छोटी सी गुजारिश है, आपको अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और वीडियो को लाइक कर लेना है, क्योंकि ऐसे ही हेल्पफुल कंटेंट मैं आप सभी के साथ शेयर करता रहता हूँ। तो चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं।
जैसा कि आप देख पा रहे हो कि मैं अपनी मोबाइल स्क्रीन पर आ चुका हूँ। अगर आपको ऐसा लगता है कि कोई भी बंदा आपको कॉल करता है और उसकी कॉल ऑटोमेटिक रिसीव नहीं होती है मेरे मोबाइल फ़ोन में, तो आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि अगर आप किसी भी bluetooth से कनेक्टेड हो, अगर आप हेडफोन से कनेक्टेड हो फ्रेंड, और बहुत आसान तरीके से अगर आपको कोई कॉल करता है आपके मोबाइल फ़ोन पर, तो ऑटोमेटिक उसका कॉल रिसीव हो जाए आफ्टर द थ्री सेकेंड या फिर फाइव सेकेंड। तो फ्रेंड ऐसी सेटिंग आपको कैसे करना है आज की वीडियो में हम वही बात करने वाले हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मेरे आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आपको अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और वीडियो को लाइक कर लेना है, सपोर्ट कर लो यार, सपोर्ट करने का कोई भी पैसा नहीं लगता है। तो चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं। बहुत से लोगों के मोबाइल फ़ोन में ये सेटिंग नहीं हो रही है, मैं आपको बता देता हूँ। फ्रेंड ऑप्शन होते क्या है कि थोड़ा सा ऊपर नीचे होते हैं, इसलिए आपको सर्च कर लेना है, आपको परेशान नहीं होना है। हाँ, रियलमी का अगर आपके पास फ़ोन है फ्रेंड, रियलमी की कोई भी सीरीज़ है तो आप बहुत आसान तरीके से कर पाओगे, क्योंकि वहाँ पर आपको सेम ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएंगे, क्योंकि मेरे मोबाइल फ़ोन भी क्या है, रियलमी का ही है। तो अगर आपका कोई और फ़ोन है, किसी और कंपनी का मोबाइल फ़ोन आप इस्तेमाल करते हो फ्रेंड, तो वहाँ पर आपको देख लेना है, ऑप्शन थोड़ा सा ऊपर नीचे दिए गए होंगे, आपको प्रॉपर सर्च कर लेना है। उसके बाद आपको सेम प्रोसेस करना है जैसा कि मैं आपके सामने कर रहा हूँ। तो चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं। यहाँ पे आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको आपकी सेटिंग पर आ जाना है, मोबाइल सेटिंग पर आ जाना है फ्रेंड। मोबाइल सेटिंग पर आने के बाद यूजुअल वे में आपको यहाँ पे क्लिक करना है क्या, SIM card as mobile data. Simply आपको सिम कार्ड मोबाइल डाटा पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको क्लिक करना है क्या, नीचे को स्क्रॉल डाउन कर देना है फ्रेंड। नीचे को स्क्रॉल डाउन जब आप कर दोगे तो यहाँ आपको कॉल सेटिंग का ऑप्शन आ जाएगा। कॉल सेटिंग पे सिंपली आपको टैप कर देना है। जैसे आप टैप कर दोगे फ्रेंड तो यहाँ आपको ऑप्शन आ रहा होगा क्या, ऑटो आंसर। सिंपल है फ्रेंड, आपको करना क्या है, इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक कर दोगे तो यहाँ लिखा हुआ है क्या, ऑटो आंसर। सिंपली आपको टैप कर देना है। अब आपसे पूछ रहा है भाई कि कितने सेकंड बाद, यानी कोई बंदा अगर आपको कॉल किया है तो कितने सेकंड बाद उसका कॉल जो है ऑटोमेटिक रिसीव हो जाए आपके मोबाइल फ़ोन पर। तो यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है भाई, पाँच सेकंड करना है कि आपको यहाँ पे तीन सेकंड करना है, अपने अकॉर्डिंग आप टाइम डिले सिलेक्ट कर सकते हो बहुत यूजुअल वे में। तो फ्रेंड मैं आशा करता हूँ कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी, वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही हेल्पफुल कंटेंट मैं आप सभी के साथ शेयर करता रहता हूँ। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए ख्याल रखिए अपना, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। Thank you so much.